गर्मी का मौसम आते ही खेतों में आग लगने की घटना आम हो जाती है और किसानों को हर वक्त इसका डर भी सताता रहता है ऐसे में एक किसान का डर उस समय हकीकत में बदल गया जब गेहूं काटते समय अचानक उसके खेतों में आग लग गई तेज हवा के चलते आग की लप्टें इतनी तेज हो गई कि आग फैलती चली गई और आसपास के खेतों को भी अपने आगोस में ले लिया जिससे दूसरे किसानों का भी कई एकड़गे हूं बरबाद हो गया मामला मुहमडाबाद गोहना थाना छेतर खाय है इस घटना से ग्रामिलों में अफरा तफरी का माहौल हो गया महीं लोगों ने फाइर विभाग को फोन भी किया लेकिन दो घंटे बीच जाने के बाद भी फाइर विभाग मौके पे नहीं पहुंचा किसी तरह ग्रामिलों की साहता से किसानों ने आग पर काबू पाया लेकिन किसानों का लाखों का गेहु जल कर खाक हो गया मुख्यमंत्री योगी ने किसानों के एक लाख तक का कर्ज माफ कर दिया है लेकिन सवाल ये है कि क्या सरकार इन किसानों की भी साहता करेगी जिनकी फसले आग लगने से बरबाद हो गई है और रोचक खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सेयर करना तो बिल्कुल भी न भूले